नमस्कार मित्रों, so Sweet Kitchen में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, जहां हम बनाते हैं पारंपरिक व्यंजन बिल्कुल पारंपरिक पद्धति से।
शीतलहर चल रही है अभी पूरे देश में, सर्दियां अपने चरम पर है, तो ऐसे में एक और आपके लिए सर्दियों की मिठाई लेकर आई हूँ, तिल और बाजरे का चूरमा। ये कोई साधारण चूरमा नहीं है, आप वीडियो पूरा देखिए तो आपको पता चलेगा हमने कैसे बनाया। चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम जितना मोटा पिसा हुआ बाजरे का आटा लिया है, उसमें एक चिमटी नमक डाल दिया है। आप आटे से, किसी भी आटे से मिठाई बना रहे हैं तो उसमें नमक ज़रूरी होता है डालना। अब एक एक रोटी जितना आटा साइड में लेना है और गुनगुने पानी से हमें इसका आटा मलना है। गुनगुने पानी से मलना है, ये चीज़ का ध्यान रखना आप। तो इस चूरमे के लिए जो हम बाजरे की रोटी बनाएंगे तो इस तरह से उसका आटा मलना है हमें। और आटे को इस तरह हथेली से मसलते हैं ना तो वो ज़्यादा अच्छा आटा रोटी हमारी बनती है और अच्छी सिकती भी है। इस तरह से मैंने इसका गोला बना लिया और एक बार हाथों से थोड़ा सा इसको पतला कर दूंगी। अब चकले पे थोड़ा सा सूखा आटा लगा दूंगी मैं और उसके ऊपर ये लोया रख के और इसको हाथ से इस तरह थपथपा कर थोड़ी सी मोटी सी इसकी रोटी बेलनी है हमें, एकदम पतला नहीं करना है उसको। और थपथपा के ये देखिए अच्छे से तैयार हो गई है। तवा मैंने रख दिया था गैस पे गर्म होने के लिए, उस पर थोड़ा घी लगा दिया है और उसके ऊपर रख देंगे हमारी ये तैयार की हुई बाजरे की रोटी। थोड़ा सा ऊपर से पानी लगा देंगे। जो लोग बनाते हैं बाजरे की रोटी उन्हें प्रोसेस सारा पता होगा। और गैस की आंच तेज़ रखनी है, तवा एकदम गर्म होना चाहिए आपका, ये बहुत ख़ास ध्यान रखने की चीज़ होती है। नीचे से थोड़ा सा सिक गया है तो रोटी को पलट देंगे इसको। थोड़ी देर में ये दूसरी साइड से भी थोड़ी सी सिक जाएगी। अब क्या करना है, मैंने यहाँ पे ओवन रखा है बाटी का और उसमें हम ये रोटी आगे सेकेंगे। तो ये रोटी हमारी सीख रही है, मध्यम आंच पे रख सीख रही है। तब तक आज आपको एक मैं खुश खबर दे देती हूँ। आज सुबह सुबह पेपर में ये विज्ञापन देखा कि बिग बाज़ार में बहुत बड़ी सेल चल रही है 22 दिसंबर से 2 जनवरी तक। तो फटाफट से जो हमारा नज़दीकी बिग बाज़ार है वहाँ पे हम पहुँच गए और वहाँ मुझे सबसे पहले मिल गई चाय टाटा टी प्रीमियम, जो बहुत अच्छी ऑफ़र पे मिल रही है। यहाँ पे सिर्फ तीन सौ अठहत्तर रुपये किलो में मिल रही है। बिस्किट का जो सेक्शन है, सभी तरह के बिस्किट, कोई buy one get one free का ऑफ़र है, कोई buy two get one free का ऑफ़र है। बहुत ही अच्छे ऑफ़र हैं यहाँ पे बिस्किट के भी। तो बिस्किट का सेक्शन भी हमने देख लिया और उसमें से भी जो चाहिए वो सारे बिस्किट हमने उठाए। गुड्डे बिस्किट सबका पसंदीदा होता है तो उसका तो मैंने बड़ा पैकेट ही ले लिया एकदम। इसका भी ऑफ़र बहुत अच्छा है। सब्जियों में प्याज लगता है और प्याज यहाँ पे सिर्फ पच्चीस रुपये किलो मिल रहा है आपको, जो बाहर नहीं मिलेगा। तुअर दाल सिर्फ एटी नाइन रुपीज़ किलो मिल रही है, जो बाहर बहुत महंगी है। उसके अलावा जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं उन पे भी बहुत अच्छे ऑफ़र हैं। नमकीन वगैरह जो स्नैक्स के आइटम लगते हैं उस पर भी बहुत अच्छे ऑफ़र हैं। यहाँ पे बेकिंग के जो प्रोडक्ट्स हैं उन पे भी बहुत अच्छा ऑफ़र था। चिप्स का जो है सेक्शन उसमें भी देखा तो बहुत अच्छे ऑफ़र है। बहुत ही सस्ते में सारी चीज़ मिल रही है।
बॉर्नवीटा जो बच्चों को बहुत पसंद होता है दूध में, वो भी बहुत सस्ता मिल गया है यहाँ पे। सर्दियों में बॉडी लोशन बहुत ज़रूरी होता है, जो यहाँ पे अभी buy one get one free का ऑफ़र है, मतलब कितना सस्ता आधे दाम में ही मिल गया हमें। और डीओ वगैरह है उस पर भी buy one get one fifty percent flat fifty percent off है जूतों पर। बच्चों के लिए भी थोड़ी ख़रीदारी कर ली। बच्चों के लिए जो नाइट ड्रेस होते हैं या टॉप वगैरह होते हैं वो भी buy one get one free अभी बहुत अच्छा ऑफ़र चल रहा है यहाँ पे। क्वालिटी वाइज भी कपड़े बहुत अच्छे हैं, तो थोड़े वो भी कपड़े भी ले लिए हमने। घूम घूम के जो जो आइटम अच्छा लगा वो लिया है। तो आप भी अपने नज़दीकी बिग बाज़ार के स्टोर पे जाके इस ऑफ़र का फ़ायदा उठा सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूंगी तो वहाँ रजिस्टर करके ऑनलाइन भी शॉपिंग कर सकते हैं। सर्दियों के लिए ब्लैंकेट, दोहर और बेडशीट पर भी यहाँ पे बहुत अच्छे ऑफ़र हैं और इनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। किड्स सेक्शन में भी ऑफ़र बहुत अच्छे हैं, तो आप एक बार ज़रूर विज़िट कीजिए अपने नज़दीकी बिग बाज़ार स्टोर पे, या फिर ऑनलाइन भी आप इस ऑफ़र का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो मेरे इस चूरमे के लिए भी मैं बिग बाज़ार से घी लेकर आई थी, ऑफ़र था घी पर भी, तो उसका क्लिप लेना रह गया था मेरा। तो आप एक बार बिग बाज़ार ज़रूर विज़िट कीजिए, आपको बहुत अच्छे ऑफ़र मिलेंगे वहाँ पे और बहुत सस्ते में सब मिलेगा। तो हमारी तंदूर वाली रोटी अच्छे से सिक गई है एक तरफ से, तो उसको पलट के फिर से दूसरी तरफ से भी सेकना है और मीडियम आंच रखनी है गैस की। अब आपके पास अगर ऐसा तंदूर नहीं है तो आप तवे पर भी सेक सकते हैं दबा के, लेकिन अगर तंदूर है तो मैं प्रेफर करूँगी कि आप तंदूर पे ही सेकें, तो वो चूरमे के लिए अच्छा परफेक्ट रोटी सिक के तैयार होगी। तवे पे सेक रहे हैं तो इस तरह कपड़े से दबा दबा के सेकें। ये हमने जो तवे पे सेकी वो और ये तंदूर वाली सेकी वो, तो ऐसी तीन रोटियां 250 ग्राम आटे में बन गई हैं। तो इन रोटियों को पहले थोड़ा हाथ से ही थोड़ा सा टुकड़े कर लूँगी और उसके बाद इसका हमें चूरा करना है। जो तंदूर में सिकी वो ज़्यादा कुरकुरी सिकी है और अंदर तक सिकी है, इसलिए हो सके तो तंदूर में सेकें। अब ये मिक्सर ग्राइंडर में मैं डाल दूँगी और इसका एक दरदरा सा हमें पाउडर बनाना है। ये देखिए इस तरह का थोड़ा सा दरदरा सा पाउडर हमें इसका तैयार करना है, चूरमा तैयार करना है। तो इस चूरमे के लिए हमें टोटल 100 ग्राम घी लगेगा, उसमें से करीब एक डेढ़ चम्मच जितना मैं पहले कढ़ाई में डाल रही हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ 50 ग्राम जितना मावा। ये मेरा Homemade mawa है, इसका रेसिपी वीडियो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, आप चेक करके घर पे भी मावा तैयार कर सकते हैं। मावा हमें पहले सेकना है यहाँ पे, क्योंकि बाजरे की रोटी तो हमारी पहले से सिकी हुई है, तो मावा पहले सेक के इसकी कचास निकाल देनी है ताकि इसको हम स्टोर करके रख सकते हैं। मावा अच्छे से सिक गया कि इसमें हमारे बाजरे की रोटी जो हमने चूर के रखी थी वो इसमें डाल के सेकेंगे। तो देखा आपने, ये कोई साधारण चूरमा नहीं है कि सिर्फ हमने सोगरे की बस बना दिया बाजरे का और चूरमा किया, ऐसा नहीं है। मावा पड़ा है और आगे भी आप देखिए और कितने आइटम इसमें पड़ने वाले हैं। तो इसे अभी हमें मीडियम आंच पे इस चूरमे को अच्छे से सेकना है। बाजरे की जो रोटी चूरी है उसको अच्छे से सेकना है। मावा तो हमारा अच्छे से सिक गया है, अभी इस वक्त हमें घी नहीं डालना है। घी मैंने बाकी का पिघला के रखा हुआ है, वो बाद में डालेंगे।
अच्छा, अब इसको सेकना कितना है तो आपको जैसा इसका गहरा रंग चाहिए वैसा सेक सकते हैं, क्योंकि रोटी तो सिकी हुई है, बाजरे कच्ची तो है नहीं हमारी, तो उस हिसाब से सेक सकते हैं। तो मेरे हिसाब से ये अच्छा सिक गया है अभी। तो अब यहाँ पे मैंने ले लिए हैं 25 ग्राम जितने तिल। तिल को मैं ड्राई रोस्ट कर लूँगी। जैसे तिल जब गर्म होते हैं तो चटकने लग जाते हैं, तब तक उसको गर्म कर लूँगी। ये हो गया है गर्म, गैस की आंच कर देंगे बंद और ये तिल जाएंगे हमारे सिके हुए चूरमे में। इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ 100 ग्राम जितना गुड़ का पाउडर। ये ऑर्गेनिक गुड़ का पाउडर है। 100 ग्राम जितना ही मैं डाल रही हूँ देशी खांड। तो आप चाहें तो सिर्फ गुड़ का भी बना सकते हैं, चाहें तो सिर्फ देशी खांड का भी बना सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो। अब 5 मिनट बस मंद आंच पे सेकेंगे और उसके बाद गैस की आंच बंद कर देंगे हम। तो आप यहाँ पे अगर मावा यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो तिल को मिक्सर में इस तरह से पीसें कि उसका पेस्ट सा बन जाए, तेल छूट जाए, और वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब ये अच्छे से तैयार हो गया है तो मैं इसमें डाल रही हूँ जायफल, क्योंकि इसके साथ बाजरी गुड़ के साथ अच्छा जाता है जायफल का स्वाद। और उसी के साथ डाल रही हूँ थोड़ा सा सूंठ पाउडर। सर्दियों के लिए दोनों ही चीज़ें बहुत अच्छी है और बाजरे के साथ इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। एक बार अच्छे से सारा मिक्स कर लेंगे। तो मैंने आपको मावे का सब्सटीट्यूट भी दे दिया है। अब मैंने जो घी पिघला के रखा था वो घी इसमें डाल रही हूँ मैं। तो 100 से 150 ग्राम जितना घी इसमें लगेगा। आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ठंड ज़्यादा है तो घी पच भी जाएगा खाएंगे तो। अच्छा, अब ये बस मिक्स करना है और इस वक्त आप चाहें तो गरम-गरम ही इसके लड्डू भी बांध के रख सकते हैं। और आपको लगता है नहीं हमें तो ऐसे ही खाना है तो ऐसे ही इसको आप स्टोर भी कर सकते हैं। और ये आपका जो चूरमा है बाजरे का, ये करीब 15 से 20 दिन तक ख़राब नहीं होगा अगर आपने मावे की सिकाई अच्छी की है तो। ये बस तैयार है हमारा बढ़िया सा बाजरे का चूरमा। अब इस बाजरे के चूरमे को आप गरम-गरम भी आनंद ले सकते हैं या चाहें तो लड्डू बांध के रख लें और जब भी खाना हो उसे थोड़ा सा गरम करके और फिर उसका आनंद लें। तो अब इसके अंदर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे इस पे सजावट के लिए थोड़े से बादाम के कतरन और थोड़े से पिस्ता के कतरन डाल रही हूँ। दिखने में अच्छा लगेगा तो खाने का भी मन होगा। तो ये चूरमे की रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल भी सब्सक्राइब कर दें इसी तरह की पारंपरिक रेसिपीज़ के लिए। फिर मिलेंगे एक अच्छी सी पारंपरिक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और खाते रहिए।